मंदसौर के शामगढ़ थाना क्षेत्र में चार साल दस माह की मासूम से रेप का मामला सामने आया है। इसमें आरोपी और कोई नहीं बल्कि रिश्तेदार ही है। दरिंदगी का शिकार हुई बच्ची का फ़िलहाल इलाज चल रहा है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ़्तार कर लिया है। मिली जानकारी के मुताबिक शामगढ़ थाना के चंदवासा चौकी क्षेत्र के एक गाँव में पीड़ित बच्चे के घर दूर का रिश्तेदार शेर सिंह निवासी नाहरगढ़ और उसका साथी सुखदेव 30 सितंबर की शाम को आए थे। आरोपी शेर सिंह की नज़र शुरू से ही बच्ची पर थी। रविवार सुबह 11 बजे बच्चे के पिता घर आए मेहमानों के लिए सब्ज़ी बना रहे थे। आरोपी का साथी सुखदेव भी घर पर ही था। बच्चे आँगन में खेल रही थी। इसी दौरान आरोपी बच्ची को चॉकलेट दिलाने का कहकर ले गया। काफ़ी देर तक बच्ची दिखाई नहीं दी तो बच्चे की माँ ने उसे आसपास ढूंढा, लेकिन वह नहीं मिली। रिश्तेदार शेर सिंह को गायब देख उसमें उस पर शक हुआ तो परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। इसके बाद पुलिस ने तलाश शुरू की तो दोपहर तीन बजे आरोपी एक सुनसान जगह पर बच्चे के साथ दिखा तो पुलिस को देख भाग निकला। घायल अवस्था में बच्ची को देख माँ को समझ आ गया कि बेटे के साथ कुछ गलत हुआ है। तुरंत उसे जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। फ़िलहाल बच्ची को आईसीयू में रखा गया है, लेकिन उसकी हालत ठीक है। वहीं आरोपी शेर सिंह को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है। माँ की शिकायत पर शामगढ़ पुलिस ने आरोपी के खिलाफ अपहरण, रेप सहित अन्य धाराओं में केस दर्ज किया है। आपको बता दें कि आरोपी शेर सिंह पर महिला संबंधित तीन अपराध पहले ही दर्ज है। वह एक साल पहले ही जेल से रिहा हुआ था।
कल एक अक्टूबर को सुबह के समय जब उसकी पीड़िता की माँ रोटी बना रही थी, तब वो बच्ची जब बाहर खेल रही थी तो उसको वहाँ से वो उठा के एक जंगल की तरफ ले गया। बच्ची के ना मिलने के उसमें माँ ने तत्काल ढूँढने का प्रयास किया और था पुलिस चौकी में रिपोर्ट गुमशुदगी के लिए करने के लिए पहुँची। पुलिस भी तत्समय ही साथ में पीड़िता की माँ के साथ में ढूँढने के लिए निकल गई थी। बच्ची जब बच्ची से पूछताछ की गई तो उसने बताया कि आरोपी ने उसके साथ गलत का गलत हरकत करी, उसके साथ मारपीट भी करी, जिस पर उसके चोट के निशान भी हैं। तत्समय वहाँ पे प्रिलिमिनरी उपचार कराया गया शामगढ़ में। शामगढ़ में प्रिलिमिनरी उपचार कराने के बाद एक्स्ट्रा फर्दर सुपरविजन के लिए बच्ची को एंबुलेंस के माध्यम से मंदसौर सिविल हॉस्पिटल लाया गया, जहाँ पे बच्चे की कंडीशन स्टेबल है।
किन किन धाराओं में मामला दर्ज हुआ है?
जो आरोपी है शेर सिंह, जो कि थाना नारायणगढ़ का रहने वाला है, इसके खिलाफ बच्ची को अगवा करना, साथ साथ तीन सौ छिहत्तर पॉक्सो एक्ट के साथ साथ तीन सौ सतहत्तर की धाराएँ भी, तीन सौ सतहत्तर की धारा भी उसमें वृद्धि की जाएगी।